नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand से Hemant सरकार की विदाई निश्चित, जेपी नड्डा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने हरमू मैदान में शनिवार को आयोजित संकल्प यात्रा के समापन अवसर पर आयोजित सभा में Hemant सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि Hemant सोरेन ने आदिवासी वोट लेकर उनके हितों का नुकसान किया। धर्मांतरण पर सोरेन आंख मूंदे रहे। वोट के लिए Hemant किसी स्तर तक जा सकते हैं। हमने इक्यासी विधानसभा में संकल्प लिया है। नड्डा ने प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी की बात दोहराते हुए Hemant सरकार को फरेबियों की सरकार बताया। कहा, यह ऐसी सरकार है जहां सीएम के पीछे ईडी पड़ी है, सीएम भाग रहे हैं, जमीन माफिया, शराब माफिया, बालू माफिया सक्रिय हैं। जनता के सहयोग से Hemant सरकार का जाना तय है। नड्डा ने कहा है कि भाजपा के नेतृत्व में केंद्र सरकार उल्लेखनीय कार्य कर रही है। प्रधानमंत्री ने जनजातीय गौरव स्थापित किया। अटल सरकार ने Jharkhand की स्थापना की। उन्हें अपने बचपन की याद है। वनांचल की मांग तब होती थी, कांग्रेस तक कान बंद किए हुए थे। सिर्फ भाजपा ने यहाँ की संस्कृति को संरक्षण दिया। प्रधानमंत्री ने इक्यावन हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र दिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को कहा कि केंद्र सरकार के प्रयासों से देश में रोजगार के नए द्वार खुल रहे हैं। पारंपरिक के साथ साथ नवीकरणीय ऊर्जा, रक्षा उद्योग, अंतरिक्ष और ऑटोमेशन जैसे उभरते क्षेत्र में नए अवसर पैदा हो रहे हैं। उन्होंने रोजगार मेले में विभिन्न सरकारी विभागों में इक्यावन हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र भी वितरित किए। प्रधानमंत्री ने वर्चुअल माध्यम से नवनियुक्त कर्मियों से संवाद किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि मौजूदा केंद्र सरकार की ओर से भाजपा और राजद शासित राज्यों के सहयोग से देश भर में रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। पिछले वर्ष अक्टूबर से शुरू हुए रोजगार मेले में अब तक लाखों युवाओं को विभिन्न सरकारी विभागों में नियुक्ति पत्र दिए जा चुके। यह युवाओं के प्रति सरकार के प्रतिबद्धता को दर्शाता है। Ranchi में पच्चीस रुपये किलो प्याज बेचेगा बिस्कोमान। प्याज की बढ़ी कीमतों से परेशान आम लोगों को उचित दर पर प्याज उपलब्ध कराने के लिए बिस्कोमान ने कवायद शुरू कर दी है। इसे लेकर बिस्कोमान Ranchi के क्षेत्रीय पदाधिकारी अयोध्या सिंह ने बिस्कोमान एमडी को एक पत्र लिखा है। अयोध्या सिंह के मुताबिक बिस्कोमान की ओर से Ranchi में पच्चीस रुपये प्रति किलो की दर पर प्याज की बिक्री की जाएगी। बता दें कि Ranchi के खुदरा बाजार में फिलहाल प्याज साठ रुपये प्रति किलो के भाव बिक रहा है। प्याज की कीमतों में बीते 20 दिनों के भीतर दो गुना उछाल आया है। Ranchi के खुदरा बाजार में बीते 20 दिनों के भीतर प्याज की कीमत दोगुनी से अधिक हो चुकी है। बीते साल अक्टूबर को Ranchi में पच्चीस रुपये किलो के भाव बिक रहा था।
Ranchi का न्यूनतम पारा सात डिग्री गिरा। Ranchi समेत पूरे Jharkhand में रात के समय गुलाबी ठंड का एहसास होने लगा है। मौसम में हो रहे इस बदलाव के साथ ही न्यूनतम तापमान भी गिरने लगा है। इससे रात की सिहरन बढ़ जाएगी। ऐसे में नवंबर माह के शुरू होते ही ठंड के तेजी से बढ़ने के आसार हैं। उत्तरी क्षेत्र से आने वाली हवा राज्य में कनकनी बढ़ाएगी। Ranchi में शनिवार को न्यूनतम तापमान 15.9 डिग्री दर्ज किया गया। वहीं सबसे अधिक न्यूनतम तापमान जमशेदपुर का 19.4 डिग्री सेल्सियस रहा। भाजपा के नेताओं को Hemant फोबिया हो गया। झामुमो। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के आरोपों पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सह प्रवक्ता विनोद पांडे ने प्रतिक्रिया दी है। कहा है कि भाजपा के नेताओं को सपने में भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ही दिखाई पड़ते हैं। सच्चाई यह है कि भाजपा के नेताओं को Hemant फोबिया हो गया है। झामुमो नेता विनोद पांडे ने कहा है कि पिछले विधानसभा चुनाव में राज्य की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को सबक सिखाया था और उन्हें सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाया था। अब राज्य की जनता आगामी चुनाव में भाजपा को Jharkhand से पूरी तरह सफाया करने के लिए तैयार बैठी है। विनोद पांडे ने कहा है कि बौखलाहट और घबराहट में भाजपा के नेता हमेशा अनर्गल आरोप लगाते रहते हैं। महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी भारत ने मलेशिया को पाँच जीरो से रौंदा। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोराबादी स्थित मरांग गोम के जयपाल सिंह एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम का खूबसूरत मैदान दर्शकों से खचाखच भरा पड़ा हुआ है। पूरे जोश से दर्शकों के बीच महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी में भारत और मलेशिया के बीच मैच शुरू हुआ। भारतीय खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए अपने दूसरे मैच में मलेशिया को पाँच जीरो से रौंद डाला। चैंपियनशिप में भारत की यह लगातार दूसरी जीत है। शुरू से ही भारतीय खिलाड़ियों ने मैदान पर शानदार प्रदर्शन किया है। पहले क्वार्टर के सातवें मिनट में ही भारत की ओर से वंदना कटारिया ने पेनाल्टी कॉर्नर से पहला गोल किया है। जमीन हड़पने के लिए बदले माता-पिता के नाम, जेपी नड्डा। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने Jharkhand की राजधानी Ranchi में सूबे के मुख्यमंत्री पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि जमीन हड़पने के लिए अपने माता-पिता के नाम बदले जा रहे हैं। शनिवार को Jharkhand बीजेपी की संकल्प यात्रा के समापन पर आयोजित विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए जेपी नड्डा ने कहा, मैं खुले मंच से आरोप लगा रहा हूँ कि यहाँ के मुख्यमंत्री अपने नाम से जमीन आवंटित करते हैं, टेंडर अपने नाम करवाते हैं, अपने माता-पिता का इस्तेमाल करते हैं। जेपी नड्डा ने कहा है कि Jharkhand में मंदिर टूट रहे हैं, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। शिव बारात को रोका जा रहा है, यहाँ तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है। बीजेपी अध्यक्ष ने कहा है कि जब रघुवर दास की सरकार थी, नक्सली घटनाएँ नहीं थी।
आठ लाख के इनामी माओवादी को लातेहार पुलिस किया गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने माओवादी के सब जोनल कमांडर अघनु गांझू को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उस पर आठ लाख रुपए का इनाम है। पाँच लाख रुपए Jharkhand सरकार ने और तीन लाख रुपए एनआईए ने उस पर इनाम घोषित कर रखा है। लातेहार के पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने शनिवार को इस आशय की जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि पुलिस ने उसे चंदवा थाना क्षेत्र के बेतर के जंगलों में छापेमारी कर शुक्रवार को गिरफ्तार किया। सूचना मिली थी कि बेतर के जंगलों में माओवादी के एक दस्ता भ्रमणशील है। इसी सूचना पर एसडीपीओ संतोष कुमार मिश्रा के नेतृत्व में एक छापेमारी दल का गठन किया गया। उसके बाद पुलिस की टीम ने घेराबंदी कर अघनु गांझू को गिरफ्तार किया है। गिरिडीह से बाइक चोर का गिरोह गिरफ्तार। गिरिडीह पुलिस ने बाइक चोरी की घटनाओं को अंजाम देने वाले एक बड़े गिरोह का खुलासा किया है। पुलिस ने बगोदर, सरिया और गांवा तीसरी के इलाके में सघन छापेमारी अभियान चलाकर चोरी की दस बाइक के साथ बाइक चोर गिरोह के आठ सदस्यों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। पुलिस को यह सफलता गिरिडीह एसपी दीपक कुमार शर्मा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर की गई छापेमारी के बाद मिली है। गिरफ्तार बाइक चोर में सरिया के केसवारी निवासी कमर राजा, पावापुरी निवासी सुरेश यादव शामिल हैं। शराब माफिया योगेंद्र तिवारी से छह दिनों तक होगी पूछताछ। जमीन, बालू व शराब घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी की रिमांड पर शराब माफिया योगेंद्र तिवारी ने आठ दिनों की पूछताछ में पूरा सहयोग नहीं किया। ईडी उसी के दस्तावेजों के आधार पर उससे सवाल करती है तो वह उस संबंध में अनभिज्ञता बताता है। ईडी ने रिमांड अवधि पूरी होने के बाद शनिवार को उसे ईडी की विशेष अदालत में प्रस्तुत किया, जहां कोर्ट को बताया कि योगेंद्र तिवारी से अभी पूछताछ करने की आवश्यकता है, इसलिए रिमांड अवधि बढ़ाई जाए। दिल्ली से महंगे वकील ला रहे हेमंत सोरेन, बाबूलाल का प्रहार। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन राज्य के विकास के लिए नहीं, अपने और अपने परिवार के विकास के लिए काम कर रहे हैं, लुटेरों को संरक्षण दे रहे हैं और ईडी से बचने के लिए दिल्ली से महंगे वकील ला रहे हैं। संकल्प सभा के समापन के अवसर पर शनिवार को Ranchi के हरमू मैदान में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मरांडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन अपने को आंदोलनकारी बताते हैं, लेकिन इतनी सारी गड़बड़ी कर ईडी से भाग रहे हैं। लातेहार में मुखिया से हथियार के बल पर लूटपाट। Jharkhand के लातेहार में डीही पंचायत के मुखिया प्रमीला देवी ने आवेदन देकर मारपीट एवं लूटपाट का मामला दर्ज करवाया है। बताया जा रहा है कि मुखिया अपने परिवार के साथ 27 अक्टूबर सुबह आठ बजे घर के पास के खेत में आलू रोप रही थी। इसी दौरान कियारी को परिवार के सदस्यों द्वारा तोड़ दिया गया। इसको लेकर जब हमने विरोध किया तो गांव के प्रदीप उरांव, पिता धाना उरांव, मनोज उरांव, विनोद उरांव व अनोज उरांव सभी हम लोग पर टूट पड़े और गाली गलौज करने लगे।
सोमवार को Cm Hemant राज्य का सबसे लंबा पुल का करेंगे उद्घाटन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को dumka जिले में मयूराक्षी नदी पर बने राज्य के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन करेंगे। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक 200 करोड़ रुपए की लागत से बना 2.3 किलोमीटर लंबा यह पुल मकरामपुर और जिला मुख्यालय के बीच की मौजूदा दूरी को 30 किलोमीटर से घटाकर 15 किलोमीटर कर देगा। बयान में बताया गया है कि dumka के उपायुक्त ने शनिवार को उस जगह का दौरा किया जहां उद्घाटन कार्यक्रम निर्धारित है। उन्होंने हेलीपैड, पार्किंग क्षेत्र और लोगों के बैठने संबंधी इंतजामों का निरीक्षण भी किया। पुल के अलावा सोरेन कई अन्य परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे और कुछ विकास कार्यों की आधारशिला भी रखेंगे। Jharkhand के एक सौ अंठावन प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित करने की तैयारी। आपदा प्रबंधन विभाग ने राज्य के एक सौ अंठावन प्रखंडों को सूखाग्रस्त घोषित करने की तैयारी कर ली है। 110 प्रखंड मॉडरेट जबकि 48 प्रखंडों को गंभीर रूप से सूखाग्रस्त घोषित किया जा सकता है। इससे संबंधित प्रस्ताव पहले कैबिनेट में जाएगा, वहां से अनुमोदन के बाद इसकी जानकारी केंद्र सरकार को दी जाएगी। प्रखंडों को सूखाग्रस्त घोषित करने के लिए केंद्र सरकार के सूखा मैनुअल के हिसाब से ट्रिगर वन और ट्रिगर टू की रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। अब कृषि विभाग सूखा की स्थिति को लेकर जमीनी हकीकत का पता लगा रहा है। इस काम में कृषि पदाधिकारियों को लगाया गया है। पलामू में 31 को रोजगार मेला, 6000 को Cm Hemant देंगे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन रोजगार मेला के अगले पड़ाव में 31 अक्टूबर को पलामू प्रमंडल के नौजवानों को ऑफर लेटर सौंपेंगे। इस दौरान पलामू प्रमंडल के अंतर्गत तीनों जिलों गढ़वा, लातेहार और पलामू के करीब 6000 बेरोजगार युवाओं को ऑफर लेटर सौंपा जाएगा। इनमें नब्बे फीसदी स्थानीय युवा हैं। रोजगार स्थानीय निजी इकाइयों के साथ साथ कुछ बाहर की कंपनियों में भी मिलेगा। इस ऑफर लेटर सह रोजगार मेला का आयोजन श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की ओर से किया जा रहा है। सरकार का जोर युवाओं को कौशल प्रशिक्षण देकर स्थानीय स्तर पर ही रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना है। प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन 20 फरवरी तक। राज्य के विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए ई कल्याण पोर्टल में आवेदन करने की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। कक्षा एक से लेकर दस तक में अध्ययनरत अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और पिछड़ा जाति के विद्यार्थी छात्रवृत्ति के लिए आवेदन 20 फरवरी 2024 तक कर सकेंगे। इस संबंध में आदिवासी कल्याण आयुक्त कार्यालय की ओर से सभी जिला कल्याण पदाधिकारी को पत्र भेजा गया है। छात्र छात्राओं का आईएनओ द्वारा ई कल्याण पोर्टल पर प्रविष्टि व आवेदन का सत्यापन 20 फरवरी 2024 तक होगा।
देवघर के 8000 किसान कृषि ऋण माफी से वंचित। राज्य सरकार की कृषि ऋण माफी योजना के लाभ से अभी भी देवघर के 8000 किसान वंचित हैं। इन 8000 किसानों ने डेढ़ वर्ष पहले ही एक रुपये का ऑनलाइन टोकन कटा लिया है, लेकिन कृषि विभाग से बैंकों को ऋण माफी की राशि उपलब्ध नहीं कराए जाने से इन किसानों को दोबारा कृषि ऋण का लाभ नहीं मिल पा रहा। नियम के अनुसार ऋण माफी की योजना का लाभ तभी किसानों को मिल पाएगा जब उनके संबंधित बैंक के ऋण खाते में सरकार से माफी की राशि क्रेडिट होगी। स्थानीय स्तर पर कृषि कार्यालय द्वारा डेढ़ वर्ष पहले ही एक रुपये का ऑनलाइन टोकन कटाने वाले आठ हज़ार किसानों की सूची भेज दी गई। ऋण माफी नहीं होने से किसानों को बैंक व कृषि कार्यालय का चक्कर लगाना पड़ रहा है। बताया जाता है कि जिले भर में करीब तीस हज़ार किसानों को राज्य सरकार द्वारा ऋण माफी की योजना का लाभ देने के लिए शॉर्टलिस्ट किया था। इसमें बाईस हज़ार किसानों को ऋण माफी कर दिया गया है। धन्यवाद।